हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Foundations of R Software के इस कोर्स में बहुत बहुत स्वागत है और ख़ास तौर पे आज इस अंतिम लेक्चर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से है। आज के इस लेक्चर में हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स लेने वाले हैं, कुछ उदाहरण लेने वाले हैं और उसके द्वारा हम आपको आर में हम किस प्रकार से प्रोग्रामिंग करते हैं उसको दिखाने की कोशिश करेंगे। अब तक तो देखिए आपने आर के बहुत सारे एस्पेक्ट्स के बारे में सीखने की कोशिश करी है कि हम कंप्यूटेशन किस प्रकार से करते हैं, कैलकुलेशन किस प्रकार से करते हैं, हमारे भिन्न भिन्न कमांड्स क्या होते हैं। लेकिन अल्टीमेटली तो हमारा ऑब्जेक्टिव यही होता है कि हम एक अच्छा सा प्रोग्राम लिखें। तो आर सॉफ्टवेयर की जो प्रोग्रामिंग के अंदर कुछ हमारे बहुत ही खास फीचर्स होते हैं और शायद उन्हीं फीचर्स के कारण, उन उन्हीं क्वालिटीज़ के कारण हमारा आर सॉफ्टवेयर काफ़ी पॉपुलर हो गया। तो आज हम आपको कुछ उदाहरण लेकर के उन फीचर्स के बारे में आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि आर को हम किस प्रकार से भिन्न भिन्न तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आ, हम जब आर की प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो हमारे पास जहाँ तक मुझे लगता है दो प्रकार के कैंडिडेट्स होंगे। जो कुछ कैंडिडेट जिनको प्रोग्रामिंग बहुत अच्छी आती है वो वह प्रोग्रामिंग में बहुत अच्छे हैं और कुछ कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनका शायद प्रोग्रामिंग का लेवल बहुत अच्छा ना हो। इसलिए अब प्रोग्रामिंग क्या होती है इसके बारे में मैं आपको कुछ मिनटों में एक एक छोटा सा इंट्रोडक्शन के दूंगा, जिससे कि आपको ये समझ में आ जाए कि प्रोग्रामिंग हम करते क्या है, और उसके बाद में हम आपको कुछ उदाहरण लेकर के इस आर प्रोग्रामिंग के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को दिखाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम इस लेक्चर को आरंभ करते हैं और कुछ उदाहरण लेकर के आर को और अच्छे से सीखते हैं। ओके, अब देखिए सबसे पहला तो सवाल ये आता है कि प्रोग्राम क्या होता है और अगर मुझे कोई प्रोग्राम अगर लिखना अगर है तो उसमें हमारे क्या क्या स्टेप्स होते हैं। देखिए प्रोग्राम क्या है, प्रोग्राम के अंदर हमारे कुछ इंस्ट्रक्शंस होते हैं, कुछ इनको हम उस सॉफ्टवेयर की लैंग्वेज के द्वारा उनके कमांड्स में एक सीक्वेंस में लिखने की कोशिश करते हैं। सीक्वेंस का मतलब कि जो कार्य पहले करना है उसका जो कमांड पहले आएगा और जो कार्य बाद में करना है उसका कमांड बाद में आएगा। और हमारे किसी भी प्रोग्राम में हमारा ऑब्जेक्टिव एक ही होता है कि हमें कोई एक ख़ास प्रकार का आउटकम निकालना होता है, उसके लिए हम कंप्यूटेशन करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं और वो हमारा कुछ इनपुट वेरिएबल के ऊपर बेस्ड होता है, उनके ऊपर आधारित होता है। तो हम अपने उस इनपुट वेरिएबल्स की वैल्यूज़ पर आधारित करते हुए हम अपना एक कुछ प्री डिफाइंड आउटकम को निकालने की कोशिश करते हैं।
और इस कार्य को करने के लिए हम अपने उस कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं कि आपको इस प्रकार से कार्य करना है। कंप्यूटर की एक समस्या ये है, कंप्यूटर है तो हमारा एक बहुत ही ओबीडियंट साथी है जो बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन इसकी अपनी भाषा है और हमको कंप्यूटर की भाषा नहीं आती है और कंप्यूटर को हमारी भाषा नहीं आती है। तो इसी कार्य को करने के लिए हम सॉफ्टवेयर की सहायता लेते हैं। तो हम अपनी भाषा में सॉफ्टवेयर में कमांड को लिखते हैं जो हम उस कंप्यूटर के द्वारा करवाना चाहते हैं, और कंप्यूटर हमको जो अपना कार्य करके जो आउटपुट है उसको हमारी भाषा में ट्रांसलेट करके दे देता है। तो ये जो हमारा सॉफ्टवेयर है ये एक इंटरप्रेटर की तरह काम करता है जो हमारे और सॉफ्टवेयर के बीच में एक दूसरे की भाषा को ट्रांसलेट करने का कार्य करता है। हम जो भी कुछ कहते हैं उसको हम सॉफ्टवेयर की भाषा में लिखते हैं और सॉफ्टवेयर उस कंप्यूटर को इन्फॉर्म करता है, और फिर जो कंप्यूटर उस कार्य को करता है और वह उस सॉफ्टवेयर को वापस इन्फॉर्म करता है और सॉफ्टवेयर उसको फिर से हमारी भाषा में ट्रांसलेट करके हमको बता देता है। अब जब जब हम आर सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो आर सॉफ्टवेयर में जो हमारे प्रोग्राम होते हैं वो एक फंक्शन के द्वारा लिखे होते हैं, जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। तो इसको लिखने के लिए सबसे पहले हमको अपने उस कार्य को करने के जो ऑब्जेक्टिव हैं उनको लिखना पड़ता है, अर्थात कि हम क्या उस प्रोग्राम के द्वारा निकालना चाहते हैं, और फिर हम उसको आर की लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं। हम अपने इनपुट और आउटपुट वेरिएबल्स को पहचानते हैं, उनको चिन्हित करते हैं, और उसके बाद हम ये देखते हैं कि इनपुट और आउटपुट वेरिएबल्स जो हमारे हैं उनका प्रकार किस प्रकार का होगा, अर्थात वो न्यूमरिक होंगे, स्ट्रिंग होंगे, फैक्टर होंगे, मैट्रिक्स होंगे इत्यादि। और ये डिपेंड करता है कि आपको किस प्रकार का टूल इस्तेमाल करना है। जो आपके इनपुट है वेरिएबल्स हैं, आउटपुट वेरिएबल्स हैं, वो आपके एक सिंगल वेरिएबल भी हो सकते हैं, वेक्टर भी हो सकते हैं, मैट्रिक्स भी हो सकते हैं और साथ ही एक फंक्शन भी हो सकते हैं। और जो भी आपके इनपुट वेरिएबल होते हैं, ये जो आपका कमांड होता है function F U N C T I O N, इसका जो पैरेंथेसिस होता है, इसका जो आर्ग्यूमेंट्स होता है, उसके अंदर हम अपने इनपुट वेरिएबल्स को यहाँ पर देने की कोशिश करते हैं और यहाँ पर देते हैं। और जो भी इस फंक्शन को जब हम एग्जीक्यूट करेंगे तो इसका हमको आउटपुट मिल जाएगा। अब कोई भी फंक्शन का जो आउटपुट अभी आ रहा है वह किसी अन्य फंक्शन के इनपुट की तरह भी कार्य कर सकता है। ये हम आपको यहाँ पे उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करेंगे। और जो भी हमारा आउटपुट होता है उसको हम अपनी आवश्यकता के अनुसार फॉर्मेट कर सकते हैं और जिस प्रकार से हम उसको देखना चाहते हैं हम अपने आर के कमांड को इस्तेमाल करके उस फॉर्मेट में चाहे स्क्रीन पे चाहे फाइल में हम उसको देख सकते हैं। तो ये तो हमारा एक देखिए जनरल हमारा जो एस्पेक्ट होता है प्रोग्राम के बारे में कि प्रोग्राम होता क्या है। अब जब भी हम प्रोग्रामिंग करते हैं तो उसमें हमारे कुछ छोटी-छोटी बातें होती हैं जो लोग प्रोग्रामिंग करते हैं वो इन बातों का ध्यान रखते हैं। तो कुछ टिप्स इस प्रकार से हैं कि जो भी है, जब भी हम कभी लूप्स का इस्तेमाल करते हैं तो यूजुअली वो हमारे प्रोग्राम की स्पीड को कम कर देते हैं, धीमा कर देते हैं, और उसकी जगह अगर हम वेक्टर और मैट्रिक्सेस का अगर इस्तेमाल करते हैं तो उसके द्वारा प्रोग्राम की स्पीड में कोई फ़र्क नहीं आता है, राइट। इसलिए आप देखेंगे कि जब भी हम प्रोग्रामिंग करते हैं तो हम वेक्टर और मैट्रिसेस का प्रयोग करना ज़्यादा बेहतर समझते हैं। यहाँ पर हमने जो प्रोग्राम लिए हैं वो बहुत छोटे तरह के प्रोग्राम है और उसमें से आपको इस प्रकार का कोई अंतर नहीं दिखाई देगा। लेकिन जब हम बड़े प्रोग्राम की बात करते हैं और, और जिनको हम बड़े बड़े डेटा सेट के ऊपर इस्तेमाल करते हैं, देन आपको यह आपको असर दिखाई पड़ेगा। जो लूप्स होते हैं वो हमारी कंप्यूटर की मेमोरी में ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। और जब हम समय की बात करते हैं तो हम जब भी कार्य करते हैं तो ये समय हमारा कुछ सेकंड से लेकर के कुछ दिनों तक का भी हो सकता है। उसके बाद हम जब भी कभी अच्छा एक प्रोग्राम लिखते हैं तो ये हैश सिंबल का इस्तेमाल करते हुए हमको अपने प्रोग्राम में जो भी हमारे कमेंट्स हैं उसको प्रॉपर तरीके से लिखना चाहिए, सो that कि हमको भविष्य में हम जब भी उस प्रोग्राम को देखने की कोशिश करें तो मुझको वो प्रोग्राम समझ में आ जाए कि मैंने क्या किया था। जो हमारे वेरिएबल्स के नेम्स होते हैं उसको भी मुझको इस प्रकार से लेना चाहिए कि जो समझ में आ जाए और जिनको समझना आसान हो। जैसे कि अगर हमारे पास दो वेरिएबल्स हैं, हाइट और वेट, जिसके ऊपर हमारे पास कुछ लोगों का हाइट और वेट दिया हुआ है, तो उसमें से अगर हम हाइट को दिखाने के लिए हाइट वेरिएबल को यूज़ करें और वेट को दिखाने के लिए वेट वेरिएबल को यूज़ करें तो हमको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। अगर हम हाइट को वेट वेरिएबल से और वेट को हाइट वेरिएबल से अगर दिखाने की कोशिश करेंगे तो शायद ये बहुत कंफ्यूजिंग हो जाएगा, राइट। लेकिन आप अगर चाहें तो लीगली कर सकते हैं, लेकिन उसमें से क्यों कंफ्यूजन करना। और जब भी हम किसी प्रोग्राम को इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो अपने जो वेरिएबल्स होते हैं उनको इनिशियलाइज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो किस वैल्यू से कार्य करना शुरू करेंगे। अदरवाइज़ हो सकता है कि उसमें से कोई पहले की वैल्यू दी हुई हो प्रोग्राम में और वही वैल्यू आगे इस्तेमाल हो जाए और इसके बारे में हमको मालूम भी नहीं पड़ेगा। तो चलिए इन बातों को समझने के बाद में हम यहाँ पे कुछ छोटे-छोटे उदाहरण लेते हैं और अब आपको ये समझाने की कोशिश करते हैं कि R programming किस प्रकार से कार्य करेगी। अब देखिए, मैं आपको ये उदाहरण समझाने के पहले बता दूँ कि मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ये बिल्कुल भी नहीं है कि मैं आपको आर की प्रोग्रामिंग सिखा रहा हूँ। मैं आपको आर की प्रोग्रामिंग के द्वारा आर के जो डिफरेंट फीचर्स हैं कि उनको किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाता है, मैं वह आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, राइट। जैसे उदाहरण के लिए हम यहाँ पे इस उदाहरण में ये दो हमारे जो फंक्शंस हैं हम इनकी वैल्यूज़ को निकालना चाहते हैं। तो अब इसमें से देखा आपने कि यहाँ पे हमारे पास दो तरीके की वैल्यूज़ हैं, इनपुट वैल्यूज़ हैं एक्स और वाई। तो जो एक्स की वैल्यूज़ हैं उनको हमने एक डेटा वेक्टर में और वाई की वैल्यूज़ को मैंने एक डेटा वेक्टर में लिख लिया, राइट। अब उसके बाद में अगर इस कमांड को अगर मुझे कंप्यूट करना है तो देखिए ये तो आपने जिस प्रकार के आर के फंक्शन पढ़े हो ये तो बिल्कुल ऐसे ही आ जाएगा, sum of x hat two और divided by sum of y hat two, और ये वाला फंक्शन आपका sum of x upon y hat two करके आ जाएगा। लेकिन मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ये बिल्कुल भी नहीं है कि हमको इसको कंप्यूट करना है। हम इन दो बहुत ही छोटे से उदाहरण के द्वारा हम आपको R programming के स्टेप सिखाना चाहते हैं। तो चलिए हम इनको सीखने की कोशिश करते हैं और इस ऑब्जेक्टिव को मत भूलिएगा।
तो देखिए, सबसे पहले हमको ये फैसला करना होता है कि हमारे पास कौन-कौन से इनपुट वेरिएबल हैं। तो आपने देखा कि ये जो आपका फंक्शन है इसको हमने एक नाम दे दिया जी और इस फंक्शन को नाम दे दिया मैंने एच, राइट। तो इसमें से summation x I square, summation y I square और summation x I upon y I whole square को मुझे कंप्यूट करना है। तो उसके पास में पहला इनपुट तो हमारा हो गया एक्स, दूसरा हमारा हो गया वाई और तीसरा हमारा है एन। लेकिन हम एन को यहाँ पे इनपुट की तरह ना दे करके, चूँकि एन हमारा एक्स और वाई की कितनी वैल्यूज़ हैं उसकी संख्या है, तो उसको हम प्रोग्राम के अंदर ही निकाल लेंगे। और अगर हमको n की जगह, अगर मान लीजिए इसमें से मैंने जो उदाहरण लिया है उसमें से x और y की जो संख्या बराबर है लेकिन ये अलग-अलग भी अगर है, तो आप इसमें n की जगह पर n1 और n2 का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। राइट, अब आपने देखा कि यहाँ पे आपको समेशन निकालना है तो आप इस अपने सम फंक्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसी का हम इस्तेमाल भी करेंगे, राइट। क्योंकि मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम आपको प्रोग्रामिंग के द्वारा प्रोग्रामिंग और हमारे जो बिल्ट इन फंक्शन है दोनों का इस्तेमाल एक साथ किस प्रकार से किया जाता है उसके बारे में हम आपको बताना चाहेंगे। तो सबसे पहला हमारा जो स्टेप होता है कि आप सबसे पहले अपने जो अपने कंप्यूटर में, अपने उस फोल्डर में, डायरेक्टरी में जो पहले के वेरिएबल्स हैं उनको हटाइए, अदरवाइज़ वो एक के ऊपर ओवरलैप करेंगे और इससे कन्फ्यूजन होगा। तो उसके लिए मैंने अपना कमांड यूज़ कर दिया आर एम और लिस्ट और इक्वल टू एल एस parenthesis में। उसके बाद में जो हमारा डेटा वेक्टर है उसको मैंने डिफाइन करने की कोशिश करी। हम मैंने उदाहरण के लिए यहाँ पे एक्स और वाई में तीन तीन वैल्यूज़ ले ली, x equal to ten twenty thirty और y equal to one two three. अब हम देखिए यहाँ से अपना इस फंक्शन को लिखने की कोशिश करते हैं। जो हमारा प्रोग्राम होता है उसी को हम आर में कहते हैं फंक्शन। तो मैंने उसका एक नाम दे दिया एग्जाम्पल वन और उसके आगे लिखा मैंने function F U N C T I O N और उसके बाद पैरेंथेसिस में मैंने लिख दिया देखिए एक्स कॉमा वाई। एक चीज़ आगे बढ़ने के पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो प्रोग्राम हमारा बहुत ही छोटा सा है, लेकिन आपको इसको अच्छे से समझाने के लिए, आसानी से समझाने के लिए मैंने उसको बहुत विस्तार से लिखा हुआ है, इसलिए ये जो प्रोग्राम हमारा कई स्लाइड्स के ऊपर जा रहा है। मैं आपको अंत में दिखाऊंगा कि ये कितना छोटा प्रोग्राम है, लेकिन कैसा मैंने कहा कि मेरा उद्देश्य है आपको इसको अच्छे से समझाना, आसानी समझाना। जब आप समझ जाएंगे उसके बाद आप इसको बहुत ही आसानी से छोटे फॉर्मेट में लिख सकते हैं। देखिए उसके बाद हम अपने इस फंक्शन को स्टार्ट करते हैं लिखना। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक अपना कर्ली ब्रैकेट लिख दिया और उसके बाद में हमको अपने सारे इनपुट वेरिएबल्स डिफाइन करने हैं। तो देखिए एक्स और वाई तो आपने पहले ही दे दी है, एन आपने यहाँ पे जो कमांड होता है हमारा लेंथ और पैरेंथेसिस में लिख दिया एक्स, तो हमारे जो एक्स डेटा वेक्टर की लेंथ है उससे आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी। आप चाहें तो वाई को भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद में हम एक काम करते हैं कि इस समेशन को निकालने के लिए हम यहाँ पर लूप का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए लूप में क्या है कि पहले हमको x1 की वैल्यू मिलेगी और इससे हमारा आ जाएगा x1 square, उसके बाद में x2 की मिलेगी और उससे हमारा इस x1 square में x2 square हमारा ऐड हो जाएगा। फिर हमको x3 की वैल्यू मिलेगी और फिर हमारा इस जो x1 square plus x2 square में x3 square हमारा ऐड हो जाएगा, राइट। तो सबसे पहले हमको इसमें इन वैल्यूज़ को को स्टोर करने के लिए मुझको यहाँ पर कुछ एक नया वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा। तो वो मैंने डिफाइन कर दिया इस प्रकार से x one y one z one और इसकी जो इनिशियल वैल्यू मैंने कर दी शून्य है। राइट कि x1 हमारा जो भी डेटा वेक्टर होगा उसके अंदर सारी वैल्यूज़ हमारी अभी ज़ीरो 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 है। राइट अब उसके बाद हमारा देखिए लूप यहाँ से स्टार्ट होता है तो मैंने यहाँ पे फॉर लूप का इस्तेमाल किया है फॉर और पेरेंथेसिस में I in one colon n इसके बारे में आप समझते हैं कि क्या होगा। अब हम इसके बाद देखिए अपना हम जो भी x one y one z one को डिफाइन करते हैं। किस प्रकार से? आपने देखा कि जी और एच को निकालने के लिए आपको summation x i square summation y square और summation x i upon y i whole square इन तीन चीज़ों को निकालने की आवश्यकता है। Right right, तो हमने क्या किया अपने x का जो डेटा वेक्टर है उसमें से ith value को हमने लिया और उस ith value को एक्सेस करने के लिए हम x और स्क्वायर ब्रैकेट में लिख देंगे i और इसका स्क्वायर निकाल दिया और जो भी इसकी वैल्यू आई उसको मैंने x1 variable के अंदर ith जगह पर स्टोर कर दिया। उसी प्रकार से y vector में जो भी ith स्थान पर जो भी वैल्यू थी उसका स्क्वायर करके मैंने उसको y1 vector में ith जगह पर स्टोर कर दिया। और उसी प्रकार से मैंने जो भी x और y की ith जगह पर जो वैल्यूज़ थी x i और y i उनका दोनों का रेशियो लिया x i upon y i और उसका स्क्वायर करके मैंने उसको z1 vector में ith position पर स्टोर कर दिया। तो इसके बाद से ये हमारा लूप चलेगा और ये हमारा वन टू एन की सारी वैल्यूज़ को लेकर के इस लूप के अंदर उसको एग्जीक्यूट करके x one y one और जेड वन के अंदर एक्स स्क्वायर की वैल्यू वाई स्क्वायर की वैल्यू और एक्स अपॉन वाई स्क्वायर की वैल्यू को स्टोर कर देगा। अब देखिए आपको क्या निकालना है, आपको उनका सम निकालना है। तो तो बेसिकली आपको जो आपने x one y one और जेड वन तीन वेक्टर निकाले हैं उनके अंदर जो भी वैल्यूज़ आई हैं उनका आपको सम निकालना है। राइट तो उसका मैंने सम निकाला और इसकी वैल्यू को मैंने sum underscore square underscore x sum underscore square underscore y और इसी प्रकार से sum underscore square underscore z नाम के तीन वेरिएबल के अंदर क्रमशः मैंने इनको स्टोर कर दिया। अब देखिए आपका काम बहुत आसान हो गया। अब आपको ये जो जी और एच को कंप्यूट करना है तो जी को किस प्रकार से करना है, समेशन एक्स आई स्क्वायर। तो समेशन एक्स आई स्क्वायर देखिए कहाँ से आ गया, यहाँ से sum under square underscore x से आ गया और जो divided by summation y i square है ये आपका देखिए ये जो sum underscore square underscore y से आ गया। और जो आपका जो आपका एच फंक्शन है वो आपका देखिए summation x i upon y i whole square है, ये वैल्यू क्या है, ये देखिए यही तो है sum underscore square underscore z. तो देखिए आपने इस जी और एच फंक्शन को यहाँ पे निकाल लिया। अब आपकी इच्छा ये है कि हम इसको किसी पर्टिकुलर फॉर्मेट में इसका आउटकम देखना चाहते हैं, तो मैंने इसके लिए अपना कैट कमांड का यूज़ किया, तो मेरा हो गया कैट और फिर हमने डबल कोट्स में अपना स्टेटमेंट लिखा the values of g and h are. उसके बाद में ये जी की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी और उसके बाद एंड हमारा स्ट्रिंग है, एच की वैल्यू हमारी यहाँ से आ जाएगी और उसके बाद में जो हमारा कमांड है अगली लाइन पर आ जाएगा। इसके लिए हमने बैकस्लैश एन का कमांड दे दिया और देखिए यहाँ पे आपका फंक्शन ख़त्म हो गया।
अब ज़रा सा इसी फ़ंक्शन को जो मैंने इतनी सारी स्लाइड्स में आपको दिखाया, आप अगर एक ही स्लाइड में देखना चाहें तो देखिए यही फ़ंक्शन तो है ही है, राइट। ये आपने यहाँ पे इनपुट दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए आपका ये लूप है, यहाँ पे आपने कंप्यूटेशन किए हैं और देखिए यहाँ पे आपका आउटकम आ गया। तो आपने देखा कि इतना छोटा सा फ़ंक्शन था और खाली मैंने आपको समझाने के लिए मैंने उसको इतना लंबा किया है, राइट। और ये इसका स्क्रीनशॉट है जो हम आपको आर कंसोल में करके दिखाएँगे। और देखिए ये जो प्लस साइन है ये आपको मालूम है कि जब हम इस प्रोग्राम को अपने आर कंसोल में टाइप करेंगे तब ये आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे। अब इसके बाद में देखिए जब हम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, हमको x की और y की कुछ वैल्यूज़ लेना होगा। तो मैंने x की वैल्यू 10, 20, 30 और y की वैल्यू 1, 2, 3 ले ली और मैंने लिखा एग्जाम्पल 1 और ब्रैकेट में लिख दिया x कॉमा वाई। जब इसको मैंने यहाँ पर एग्जीक्यूट किया तो इस प्रकार का देखिए आपको आउटपुट मिल जाएगा, the value of g and h are 100 की वैल्यू यहाँ से कंप्यूट होकर के ये वैल्यू g की है और ये वैल्यू है h की 300, ये अपने आप से यहाँ से कंप्यूट हुई जी एंड एच रिस्पेक्टिवली, ये देखिए यहाँ पे टाइप हो गया। उसी प्रकार से अगर आपने x की और y की वैल्यू को चेंज किया तो और फिर से एग्जाम्पल 1 को एग्जीक्यूट किया तो देखिए आपका प्रकार की वैल्यू आ जाएँगी, the value of g and h are this and this respectively. So आपने देखा कि आप खाली x और y की वैल्यूज़ को ही चेंज करके आप इस पूरे पूरे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, राइट। तो चलिए हम आपको इसको आर कंसोल में करके दिखाते हैं और ये इसका देखिए आउटकम है, राइट। तो देखिए इस फंक्शन को अब हम अपने आर कंसोल पर कॉपी कर लेते हैं तो हमारा टाइम बच जाएगा कि ये हमने कर लिया। तो अब आप अगर देखेंगे आप अगर तो देखिए ये आपको एग्जाम्पल 1 दिखाई पड़ गया, example A M P L E, ये देखिए ये। तो अब इसमें से आपने यहाँ पर मान लीजिए कि x की वैल्यू आपने ले ली से सी ट्वेल्व फोर्टीन से एटीन और y की वैल्यू आपने ले ली, कुछ भी ले लीजिए आप, से 19 से 23 से 65। और जब आपने यहाँ पे एग्जाम्पल 1 और पेरेंथेसिस में कर दी x कॉमा वाई, ये टाइप करने की कोशिश की तो देखिए इसने आपको दे दिया कि the value of g and h are like this, right. इसी प्रकार से आप अगर यहाँ पे आप अगर कोई और वैल्यू अगर दे देंगे, मान लीजिए आपने x की वैल्यू को चेंज कर दिया और, और इसी प्रकार से आप इसको फिर से अगर एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए आपने x और y दोनों की वैल्यू को चेंज कर दिया। और जब आप फिर से आप इस वैल्यू को, इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए क्या दे देगा, the value of g and h are this this and this respectively, right. आप अगर इसको देखने की कोशिश करें अगर तो ये आपको दिखाई पड़ जाएगा, राइट।
तो चलिए अब हम आपको जो अपना अगला उदाहरण है उसको दिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके पहले मैं आपको आपको ये बता दूं कि अगर आप इस फंक्शन को अगर आप एक अच्छे तरीके से लिखना चाहते हैं तो आपने अपनी आर की जो भी नॉलेज को सीखा है उसके द्वारा आप इस फंक्शन को बिल्कुल ऐसे sum of x hat two divided by sum of y hat two करके आप एक ही लाइन में लिख सकते हैं और इस फंक्शन को आप sum of x upon y hat two करके एक ही लाइन में लिख सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव कुछ और है। अब इसके बाद देखिए मैं आपको एक और उदाहरण लेता हूँ और इस उदाहरण के द्वारा हम आपको कुछ एक हमारा आर का बहुत अच्छा फीचर है कि किस प्रकार से हमारा कंप्यूटेशन होता है उसके बारे में हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि ये फंक्शन हमारा है एफ एक्स वाई इस प्रकार से, इसको मुझे कंप्यूट करना है। अब इस फंक्शन में आप अगर ख़ास तौर पे थोड़ा सा ध्यान दें अगर, तो देखिए ये जो वैल्यू है x plus log y, x plus log y, ये आपकी देखिए अलग अलग जगह आ रही है। तो इस x प्लस लॉग वाई को मैंने एक और फंक्शन में लिख लिया जी एक्स वाई, और जब इसको अगर मैंने अपने जी एक्स वाई के फॉर्म में अगर लिख लिया अगर, तो ये जो आपका एफ एक्स वाई है इसको हम देखिए इस प्रकार से लिख सकते हैं, जहाँ जहाँ पे एक्स प्लस लॉग वाई है वहाँ पर मैंने देखिए जी एक्स वाई लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, देखिए जी एक्स वाई को अलग से कंप्यूट करेंगे और उसके बाद हम इसको एफ एक्स वाई को कंप्यूट करेंगे, लेकिन जी एक्स वाई को हम कहीं कंप्यूट नहीं करेंगे, बल्कि जो एफ एक्स वाई उसको खुद ब खुद स्वतः ही कंप्यूट करेगा। ये बात मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए जो आपके इनपुट वेरिएबल क्या क्या हो गए, एक्स और वाई, आपका आउटपुट वेरिएबल क्या होगा, आपका जो फंक्शन है एफ एक्स वाई उसका हो गया एफ। तो अब आपको हम क्या करेंगे, पहले हम जी एक्स वाई को कंप्यूट करते हैं और उसके बाद हम इसको एफ एक्स वाई को कंप्यूट करेंगे, लेकिन हम जी एक्स वाई को बाद में कॉल नहीं करेंगे, ये जी एक्स वाई खुद ब खुद हमारा एफ एक्स वाई के अंदर कॉल होगा और ये एग्जीक्यूट होगा। तो देखिए जो हमारा सबसे पहला स्टेप है कि हम अपने सारे सारे डेटा वैल्यूज़ को पहले हटाने की कोशिश करेंगे, फिर हम यहाँ पे अपना जो भी इनपुट डेटा वेक्टर्स हैं हम उनको डिफाइन कर देंगे। अब उसके बाद में हम देखिए यहाँ पे दो फंक्शन लिखते हैं, एक जी के लिए और एक एफ के लिए। तो आपने देखा कि ये जो जी एक्स वाई देखिए बहुत ही आसान सा है, x plus log y upon y. तो इसको डिफाइन करने के लिए मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया जी और उसको लिखा फंक्शन एक्स कॉमा वाई। उसके बाद में मैंने उसको देखिए पैरेंथेसिस में ये मैंने फंक्शन लिख दिया x plus log y divided by y, right. और ये मैंने देखिए यहाँ पे कमेंट लिख दिया जिससे आपको समझ में आ जाए कि यहाँ से फंक्शन आरंभ हो रहा है और यहाँ पे फंक्शन ख़त्म हो रहा है। उसके बाद में मैंने देखिए यहाँ पे जो एफ एक्स वाई को डिफाइन किया। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि मैंने ये फंक्शन डिफाइन किया f is equal to function x y, और यहाँ पर मैंने x plus log y upon y नहीं लिखा है, मैंने यहाँ पे सिंपली खाली देखिए ये फंक्शन लिखा हुआ है जी एक्स वाई। और जी एक्स वाई कहाँ से आ रहा है, जी एक्स वाई यहाँ से आ रहा है, और हमने देखिए यहाँ पे जी x y, जी एक्स वाई और जी एक्स वाई को ही इस्तेमाल किया है, राइट। अब ज़रा से हम जब इसके एग्जीक्यूशन की बात करेंगे तो पता है क्या होगा, हम जब एफ एक्स वाई को जब हम यहाँ पे कंप्यूट करेंगे तो ये कंट्रोल हमारा यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे आएगा और जब यहाँ पे आएगा तो देखेगा कि यहाँ पर जी एक्स वाई है। तो ये जी एक्स वाई यहाँ से इस प्रोग्राम से बाहर आएगा और यह प्रोग्राम आपके जी एक्स वाई पे आएगा। यहाँ से एक्स और वाई की जो हमने वैल्यू यहाँ पर दी हुई है, इससे वह जी एक्स वाई की वैल्यू को कंप्यूट करेगा और जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू अंत में आएगी उसको वो यहाँ पर ले आएगा और उसके द्वारा इस फंक्शन को कंप्यूट कर देगा। तो इसके लिए ये बहुत आवश्यक है कि ये जो आपका जी एक्स वाई फंक्शन उसको आपने पहले से डिफाइन किया होना चाहिए और ये आपके लिए अच्छा होगा कि अगर आप उसको उसी डायरेक्टरी में ही रखें जहाँ पर आपका ये एफ एक्स वाई है, राइट। और अगर नहीं है तो आपको उसका जो पाथ डिफाइन करके आपको उसके डिफाइन करना होगा। ठीक है, अब इसके बाद में आप अगर देखेंगे ये जो मैंने आपको दो फंक्शन लिखे हैं, ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से आपको इस प्रकार से डिफाइन करने हैं। जी आपका ये हो गया और एफ आपका ये हो गया, बस, राइट। अब इसके बाद में देखिए ये आपका स्क्रीनशॉट है इस फंक्शन का। ये जब आप टाइप करेंगे तो ये आपको ऐसा दिखाई पड़ेगा। अब हम इसको देखिए यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं और यहाँ पे आपको ध्यान देना है। मैंने यहाँ पे x की वैल्यू ली 10, y की वैल्यू ली 20 और यहाँ पे मैंने किया एफ एक्स वाई। मैंने यहाँ पे जी एक्स वाई को एग्जीक्यूट नहीं किया है, ये आपको ध्यान देना है, राइट। जब भी हम एफ एक्स वाई को कंप्यूट करेंगे इसका कंट्रोल हमारा बाहर आएगा, ये जी एक्स वाई जो फंक्शन हमारे दिया है वहाँ पे जाएगा, यहाँ से वैल्यू को कंप्यूट करके इसके अंदर लाएगा और जो भी जी एक्स वैल्यू जी की जो भी वैल्यू आएगी उसके द्वारा वो एफ की वैल्यू को निकाल के आपको पकड़ा देगा और जो वैल्यू आएगी वो देखिए इस प्रकार की आ जाएगी, राइट। और इसी में आप अगर एक्स और वाई की वैल्यू को अगर आप चेंज करते हैं और फिर से एफ एक्स वाई की वैल्यू को निकालेंगे तो देखिए इस प्रकार से वैल्यू आ जाएगी। तो आपने देखा इस उदाहरण में मैंने आपको ये दिखाने की कोशिश करी कि आपको एफ एक्स वाई को कैलकुलेट करने के लिए आपको जी एक्स वाई को कैलकुलेट करने की आवश्यकता नहीं है और आप जो, जो इनपुट भी है आ, आपने खाली एक ही जगह दिया है और अगर आपके जी एक्स वाई के अंदर सारे सारे इनपुट्स वही इस्तेमाल होने वाले हैं जो आपने एफ एक्स वाई में दिए हुए हैं तो आपको जी एक्स वाई को फिर से कोई भी इनपुट वेरिएबल जी एक्स वाई के लिए फिर से इनपुट वेरिएबल को डिफाइन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो देखिए ये इस R programming का बहुत बड़ा ये पार्ट हमारा इसका एडवांटेज है, जिसके कारण हमारा ये जो आर सॉफ्टवेयर है बहुत ही पॉपुलर हो गया। अब इसका देखिए एडवांटेज क्या है। एडवांटेज इसका ये है कि अगर आपको एक कोई बहुत बड़ी प्रोग्रामिंग करनी है तो आपने अपने ऑर्गेनाइजेशन में इस प्रोग्राम को छोटे-छोटे हिस्सों में डिवाइड करके आपने उसको भिन्न-भिन्न लोगों को पकड़ा दिया। अब वो लोग अपना-अपना प्रोग्राम लिख देंगे। अब उसके बाद में आप उस प्रोग्राम को आप यहाँ पर चाहें तो आप एक साथ कॉल कर लीजिए और इसके बाद में आप उसको यहाँ पे एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने आप इस फंक्शन का जो भी एग्जीक्यूशन है उसको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे ये मैंने दोनों प्रोग्राम को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया। तो आप देखेंगे कि जी हमारा है ये और एफ हमारा है ये। अब देखिए हम यहाँ पर x की कोई वैल्यू देते हैं, x इक्वल टू टेन और y इक्वल टू से ट्वेंटी।
अब हमको देखिए कंप्यूट क्या करना है, अपना एफ एक्स वाई। तो मैंने फंक्शन को कॉल किया एक्स कॉमा वाई। अब यहाँ पे देखिए मैंने अभी तक जी फंक्शन को कहीं भी कंप्यूट नहीं किया है, लेकिन हम जैसे यहाँ पे एंटर करेंगे ये देखिए हमारी वैल्यू आ गई। अर्थात इसने क्या किया, जब इसने f को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करी तो ये फंक्शन के आगे आया, यहाँ पे लिखा हुआ था जी एक्स वाई, तो जी एक्स वाई को ये इस कंट्रोल को ये इस फंक्शन के बाहर लेकर के गया और उसने यहाँ पे देखा कि जी एक्स वाई लिखा हुआ है, इसने उसको यहाँ से एग्जीक्यूट किया और जो भी इसकी वैल्यू आई उसको वो वापस इसके अंदर ले आया और उसने आपको एफ एक्स वाई की वैल्यू निकाल करके यहाँ पे दे दी। राइट, उसी प्रकार से आप अगर यहाँ पे अगर x की वैल्यू अगर कुछ और ले लें, x equal to hundred twenty three और y is equal to suppose eight seven six, तो आप अगर फिर से अगर आप इसको अगर कंप्यूट करेंगे अपने इस एफ एक्स वाई को, तो आप देखेंगे कि आपको इसका आउटपुट इस प्रकार से मिल गया। तो आपने देखा कि देखा इसको कंप्यूट करना बहुत ही आसान काम था और ये इसका एक बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल भी है कि आर सॉफ्टवेयर किस प्रकार से कार्य करता है और इसके अंदर क्या इसके हमारे एडवांटेजेस हैं। चलिए अब हम अपने एक और उदाहरण की बात करते हैं और इस उदाहरण में आप देखिए मैंने एक यहाँ पर एक ये फंक्शन लिखा हुआ है। ये तो Mathematics में बहुत ही पॉपुलर फंक्शन है, जिसका मतलब होता है कि अगर हमारे यहाँ कोई फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, जहाँ पे एक्स हमारा इनपुट वेरिएबल है, तो अगर एक्स की वैल्यू अगर पॉजिटिव होगी तो एफ एक्स की वैल्यू इस फंक्शन के द्वारा कंप्यूट होगी, और अगर एक्स की वैल्यू अगर हमारी ज़ीरो होगी तो एफ एक्स की वैल्यू इस फंक्शन के द्वारा अर्थात टेन से कंप्यूट होगी, और अगर ये दोनों नहीं होते हैं अर्थात हमारा x फिर क्या होगा, निगेटिव होगा, निगेटिव है तो ये हमारा two plus x cube upon x के द्वारा कंप्यूट होगा। अब हम क्या यहाँ पे करना चाहते हैं, हम यहाँ पर x और एफ एक्स के बीच में एक कर्व ड्रॉ करना चाहते हैं कि इनका कर्व किस प्रकार से होगा, और हम जो x की वैल्यू को हम माइनस वन से फाइव के बीच में ज़ीरो पॉइंट टू के इंटरवल पर लेना चाहते हैं, जैसे minus one point zero, minus zero point eight इत्यादि करके ये पाँच तक आना चाहिए। ये वैल्यूज हमारी x की यहाँ पे आ जाएंगी। अब हमको पहले इस एफ एक्स की वैल्यू इन सभी x के पॉइंट पर कंप्यूट करना होगा, तभी तो हम यहाँ पर इसको x कॉमा एफ एक्स को प्लॉट कर पाएंगे। उसके लिए चलिए सबसे पहले हम अपने इस एफ एक्स फंक्शन को लिखते हैं और उसके लिए सबसे हम यहाँ पे हमारा इनपुट वेरिएबल क्या हो जाएगा एक्स, आउटपुट वेरिएबल हमारा क्या हो जाएगा एफ एक्स वाई में जो हमारा है एफ। और सबसे पहले हम अपने सारे सारे डेटा के पहले के डेटा को रिमूव करते हैं, उसके बाद हम अपना इनपुट डेटा डिफाइन करते हैं एक्स। अब उसके बाद हम देखिए अपना जो फंक्शन है एफ उसको लिखने की कोशिश करते हैं। अब आपने देखा कि एफ फंक्शन जो हमारा यहाँ पे देखिए दिया हुआ है ये तीन कंडीशन के अंदर कार्य कर रहा है। तो अब यहाँ पर आप अपना जो कंडीशनल एग्जीक्यूशन है और जहाँ पे आपने if else if की कंडीशन पढ़ी थी, आप अगर उसको एक साथ लगा दिए तो आप इस फंक्शन को बहुत आसानी से प्रोग्राम कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसीलिए मैंने यहाँ पे ये लिखा फंक्शन, नाम दिया एफ, और इसके बाद कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर मैंने if else if condition को लिख दिया। तो कंडीशन क्या है हमारी, मैंने यहाँ पे लिखा if x is greater than zero, तो ये इसको इंडिकेट कर रहा है। उसके बाद क्या करना है, ये वाला फंक्शन कंप्यूट होना है जो देखिए मैंने यहाँ पर दे दिया।
राइट। उसके बाद अगर हमारा x ज़ीरो के बराबर है तो इसको मैंने दे दिया यहाँ पे इस else if x is exactly equal to zero, यहाँ पे दो इक्वलिटी साइन दे दिए और फिर मैंने कह दिया कि ये वैल्यू कहाँ से कंप्यूट होगी, इसकी वैल्यू होगी दस। तो देखिए ये वाली वैल्यू हमारी दस के बराबर आ गई। और उसके बाद में फिर हमारा जो भी हमारी थर्ड कंडीशन क्या होगी, जब x, अ, अगर हमारी जो पहली दो कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाती हैं, x हमारा पॉजिटिव भी नहीं है, x हमारा ज़ीरो भी नहीं है, तो क्या होगा, x हमारा निगेटिव ही होगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एल्स, और ये जो फंक्शन है two plus x cube upon x, ये मैंने देखिए यहाँ पर लिख दिया। तो आपने देखा कि इस बड़े से फंक्शन को हम अपने if else if condition के द्वारा बहुत आसानी से कंप्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ तो मैंने देखिए ये एफ एक्स फंक्शन लिख दिया। अब हमको इसको हर एक x की वैल्यू के लिए हमको एफ एक्स की वैल्यू निकालनी, अर्थात मुझे एक्स आई और एफ एक्स आई की वैल्यू निकालनी है। तो हम एक प्रोग्राम लिखते हैं जहाँ पे हम अपने x की जो वैल्यूज़ हैं उसको हम डिफाइन कर देते हैं कि x की वैल्यू हमारी किस प्रकार से आएंगी और उसके करस्पॉन्डिंग हमारी एफ एक्स की क्या वैल्यू होंगी, ये मुझे मिल जाएंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक फंक्शन लिखा h, और यहाँ पे हमको इनपुट देने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि सारे सारे इनपुट हमारे इस प्रोग्राम के अंदर ही आएंगे। और मैंने यहाँ से फंक्शन को लिखना शुरू कर दिया। सबसे पहले मैंने क्या किया कि, कि मैंने x को मैंने डिफाइन कर लिया। X को डिफाइन करने के लिए अब आपको पता है कि आप सीक्वेंस कमांड का यूज़ कर सकते हैं। माइनस वन मतलब कि from minus one to five by zero point two, और उसके बाद में जो आपने ये फंक्शन लिया हुआ है एफ एक्स, इसको आपने एक नाम दे दिया वाई। तो उससे से क्या होगा कि जो भी एफ ऑफ एक्स आई की वैल्यू आएगी वो यहाँ पे वाई आई के अंदर स्टोर हो जाएगी। तो इसको डिफाइन करने के लिए मैंने एक यहाँ पे अपना जो वेरिएबल की जो वैल्यू होती है उसको हमने इनिशियलाइज कर लिया वाई इक्वल टू ज़ीरो। उसके बाद में अब हमको अपनी एफ एक्स आई की वैल्यूज़ कंप्यूट करनी है, जहाँ पर हमको एक्स की वैल्यू पहले से हमको मालूम पड़ गई है। तो हम उसको यहाँ पे हम लूप का हम, अ, इस्तेमाल करके आपको दिखाना चाहेंगे। तो हम लिखते हैं for I in one to length of x. अब जितनी भी हमारी एक्स की वैल्यू पीछे जनरेट हुई हैं यहाँ पर, उनकी कितनी भी संख्या है होगी, उनकी जितनी भी, अ, वैल्यू होगी वो हमारी ऑटोमेटिकली यहाँ से लेंथ ऑफ एक्स के द्वारा कंप्यूट हो जाएगी। फिर मैंने यहाँ पे लिखा अपना इस फंक्शन एफ को मैंने एग्जीक्यूट किया कहाँ पे, एक्स ब्रैकेट आई, मतलब एक्स वेक्टर की जो आईथ वैल्यू है वहाँ पर ये वैल्यू लेगा और उसके द्वारा फिर ये एफ एक्स फंक्शन को कंप्यूट करेगा और उसकी जो वैल्यू आएगी उसको वो वाई वेक्टर में आईथ स्थान पर स्टोर करेगा। लेकिन अब आपने देखा कि मैंने यहाँ पे एफ तो फंक्शन दिया ही नहीं एच के अंदर, एफ का फंक्शन तो इस फंक्शन के देखिए बाहर कहीं पे है ये, राइट। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हमने इसको अपने एच फंक्शन के अंदर डायरेक्टली कॉल किया है। अब देखिए यहाँ से आपकी, अ, जो जितनी भी वाई आई की वैल्यू है ये आपकी स्टोर हो जाएंगी वाई के अंदर। अब उसके बाद में हम यहाँ पे इसका प्लॉट कमांड का यूज़ करते हैं, प्लॉट एक्स कॉमा वाई, और हम यहाँ पे अपना जो जो टाइप होता है एल मतलब लाइन, हम इसको ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए हम इसको यहाँ पे करेंगे तो देखिए ये पूरा प्रोग्राम आप अगर लिखेंगे तो देखिए एफ आपका ये हो गया, एच आपका ये हो गया। बहुत ही छोटा सा प्रोग्राम है जो मैंने कई सारी स्लाइड्स में आपको दिखाने की कोशिश करी जिससे आपको समझ में आ जाए। ये आपका स्क्रीनशॉट है इन्हीं प्रोग्राम्स का, जब आप इसको आर सॉफ्टवेयर में लिखने की कोशिश करेंगे। अब देखिए हम आपको खाली उदाहरण के लिए बता रहे हैं, हमको एफ फंक्शन को एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत नहीं है। हम सिर्फ आपको यहाँ पे दिखाना चाहते हैं कि एफ को आप अगर इस्तेमाल करेंगे तो एफ की भी कोई ना कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी। और कैसे कि अगर हम कहते हैं x equal to one twenty three, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो हमारी एफ वन ट्वेंटी थ्री हमारी इस प्रकार से वैल्यू आ जाएगी। उसी तरह से अगर हम एक्स की वैल्यू लेंगे माइनस वन ट्वेंटी थ्री तो एफ की वैल्यू ये आ जाएगी। अब आपको अगर वेरीफाई करना है तो आपने देखा कि आपने लिया हुआ है कि जब एक्स की वैल्यू ज़ीरो होगी तो एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी, टेन। तो देखिए जब आपने एक्स की वैल्यू लिया ज़ीरो तो आपकी वाई की वैल्यू या एफ एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टेन। इसी तरह से आपने एक्स इक्वल टू एट लिया तो ये वैल्यू आ गई, माइनस फोर लिया तो ये वाली वैल्यू आ गई। तो इससे आपको देखिए एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपका ये प्रोग्राम कर क्या रहा है। इसने आपको एक्स की जहाँ पे जो जो वैल्यूज दी थी उसके करस्पॉन्डिंग इसने आपको f x, f of x की वैल्यू यहाँ पे निकाल दी है और ये जो वैल्यूज़ हैं जो आपने नियम दिया है उसके अनुसार कंप्यूट हो रही हैं। उसके बाद हम अपने देखिए इस एच फंक्शन को जब हम आर कंसोल पर एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए ये आपको इस प्रकार का ग्राफ दे देगा। ये देखिए माइनस वन और ज़ीरो के बीच में ज़ीरो पे इसकी इसकी वैल्यू आ जाएगी जो भी कुछ है, और इसके बाद में इसके बाद में देखिए इस प्रकार से आ जाएगा। तो चलिए हम आपको ज़रा सा इस प्रोग्राम को पहले आर कंसोल में करके दिखाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे ये अपने ये एफ और एच दोनों फंक्शन को मैं एक साथ में कॉपी कर लेता हूँ और अपनी इस स्क्रीन को भी एडजस्ट कर लेता हूँ क्योंकि मुझे आपको कर्व दिखाना है। तो देखिए ये मैंने देखिए आपका फंक्शन आ गया एफ और ये आपका आ गया एच, राइट। देखिए आपका आ गया एच। अब हम देखिए यहाँ पे जब हम इसको एच को एग्जीक्यूट करते हैं तो आपका जो भी देखिए इनपुट है ये देखिए आपका एक्स के अंदर ही दिया हुआ है, तो हमको उसको बाहर से कुछ नहीं देना है। अब ये क्या करेगा देखिए, इसलिए हमने यहाँ पे इस पैरेंथेसिस को खाली छोड़ दिया और जैसे ही हम एंटर करेंगे देखिए आपका ये कर्व बन करके आ गया। और अगर आप यहाँ पे कोई अगर x की वैल्यू को अगर फिर से बदलना चाहते हैं तो आप उसको चेंज कर सकते हैं, आपका ये कर्व फिर से बदल जाएगा, राइट। तो अब आपने देखा कि इस कार्य को करना इस आर सॉफ्टवेयर में तो बहुत ही आसान काम था। और इस तरह के अगर आपके पास कोई भी मैथमेटिकल फंक्शंस आते हैं तो आप उनको कंप्यूट कर सकते हैं, आप उनको प्लॉट कर सकते हैं। लेकिन आपने देखा कि इसके लिए बहुत आवश्यक है कि आपको जो बेसिक कमांड्स आते हैं जो हमारे आर के हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, उनको किस प्रकार से एग्जीक्यूट करना है इसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। और जब भी आप उनको एक लॉजिकल वे से कंबाइन करने की कोशिश करेंगे तो आपको एक अच्छा सा प्रोग्राम मिल जाएगा।
तो इन जो भी हमारे उदाहरण हमने लिए, इसके द्वारा हम आपको जो भी आर के हमारे कई सारे फीचर्स होते हैं प्रोग्रामिंग के, मैंने उसको दिखाने की कोशिश करी है आपको कि आप आर के प्रोग्राम के अंदर एक प्रोग्राम को भी एज एन इनपुट डाल सकते हैं। और ये आपके एक नहीं, आपके कई सारे प्रोग्राम हो सकते हैं। मैंने तो आपको यहाँ पे बहुत ही आसान से उदाहरण लिए हुए हैं, लेकिन आप अगर रियल लाइफ में देखेंगे तो आपको एक फंक्शन में कई सारे फंक्शन भी इनपुट की तरह हो सकते हैं और जैसे ही आप उनको एग्जीक्यूट करेंगे, मेन फंक्शन से वो कंट्रोल बार बार उस बाहर जाएगा और उनकी वैल्यू को कंप्यूट करके अंदर ले आएगा। तो इन सभी चीज़ों को देखने के बाद में अब इस आर प्रोग्राम की प्रोग्रामिंग की सफलता ये आपके ऊपर डिपेंड करती है। और जैसा मैंने आपको आरंभ में कहा था कि मेरा इस कोर्स का जो उद्देश्य है वह आपको आर प्रोग्रामिंग सिखाना नहीं है, लेकिन हमारा सिर्फ इतना उद्देश्य है कि आपके जो दिल में आर प्रोग्रामिंग को सीखने का एक खौफ है, एक डर है, वो मैं बाहर निकाल सकूं। और मैंने अपनी ओर से पूरी कोशिश करी है कि मैं इस डर को बाहर निकाल सकूं और इसीलिए मैंने यहाँ पे बहुत ही आसान से उदाहरण लिए हैं जो आपको समझ में आ जाएं, जिसको आप अपने हाथों के द्वारा कंप्यूट करके उसको वेरीफाई कर सकें कि जो आर के हमारे कंप्यूटेशन है और हम जो कर रहे हैं वो क्या एक ही चीज़ है या ये कुछ और कर रहा है। और जैसा मैंने पहले कहा था कि आर आपका फ्री सॉफ्टवेयर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये गलत कंप्यूटेशन करता है। आपने देखा कि जिस तरह की कंप्यूटेशन आप एक्सपेक्ट करते थे, छोटे-छोटे उदाहरणों के द्वारा आपने उनको वेरीफाई किया कि आर भी वही कार्य कर रहा है। तो अब तो आपको आर के ऊपर भी फेथ हो जाना चाहिए। और आर हमारे भिन्न-भिन्न प्रकार के मैथमेटिकल जो काम होते हैं, स्टैटिस्टिकल काम होते हैं, सिमुलेशंस होते हैं इत्यादि, वहाँ पे बहुत अच्छे से कार्य कर सकता है। लेकिन उनको किस प्रकार से किया जाए और आर के साथ हम अपने जीवन में, अपने एकेडमिक करियर में नई ऊंचाइयों को कैसे छू सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। यह जो लेक्चर हमारे लिए तो आज ये अंतिम लेक्चर है, लेकिन शायद आपके लिए आज से आपका कोर्स आरंभ होगा। और जब आप इन ए, ए, जो हमारे कमांड्स हैं, जो हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं, जब आप उसको अपने कार्य में लगाने की कोशिश करेंगे, देन आप इन चीज़ों को आर सॉफ्टवेयर के द्वारा सही मायने में सीख पाएंगे। जो मैंने अब तक किया है वो तो मैंने आपको करके दिखाया है, अब तो आपका नंबर है सीखने का। और सीखने के लिए के लिए कहते हैं कि स्काई इज़ द लिमिट, अर्थात कि आकाश की ऊंचाइयों तक आप पहुंच सकते हैं, लेकिन आप कहां तक उगलना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी मेहनत करते हैं और इस सॉफ्टवेयर को किस हद तक आप सीखना चाहते हैं। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस कोर्स को एंजॉय किया होगा, आपने इन कमांड्स को सीखा होगा और मुझे पूरा भरोसा है कि आप इसको यूज़ करके आप अपने करियर में नई ऊंचाइयों को छू सकते हैं। तो अब हम इस कोर्स में और इस लेक्चर में यहाँ पर रुकते हैं और मैं आप सभी को बेस्ट ऑफ लक बोलना चाहूँगा। मैं ऊपर वाले से यही प्रार्थना करूँगा कि आप सभी लोग अपने जीवन में नई ऊंचाइयों को छुएँ, अच्छे करियर से आगे बढ़ें और इसी शुभकामना के साथ कहीं पर फिर कभी किसी कोर्स में और शायद कभी फेस टू फेस कहीं हम, हमारी और आपकी मुलाकात होगी। इसी उम्मीद के साथ में आपको फिर मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।